गूद इबनिंग माई डियर स्टुडेंट्स आप लोग कैसे हैं मैं आसा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आज के जो टॉपिक होगा है हिंदी इंग्लिस अल्फाबेट क्योंकि कोई भी लड़के हो चाहें वो क्लास तेंथ में पढ़ते हों चाहें इसके में बहुत ज़्यादा गरबड कर देते हैं तो आज हम लोग सिखेंगे कि कोई भी हिंदी हो हिंदी शब्द हो उसको इंग्लिस में कैसे लिखा जाता है है हिंदी से हिंदी में ही इंग्लिस में कैसे लिखा जाता है तो आज आप लोग को बहुत ही बहतरीन तरीके से concept देने वाला हूँ आप लोग को धहर्यता से सालिंता से या class attend करना है और मैं बताने से पहले मैं आप लोग को सलाह देना चाहता हूँ कि रफ और पेन ले करके बैठे खाली हाथ ना बैठे सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा तो आप लोग अच्छे से वीडियो को पास करके एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार देखें लेकिन अच्छे से समझे और मैं गरांटी गरांटी दे रहा हूँ कि 100% कैसा भी हिंदी हो किसी का भी नाम हो बड़ा सा बड़ा नाम हो या कोई भी वाटसप पे चैटिंग करते हो तो चैटिंग करने में भी बगल वाले किसी के सामने आप चैटिंग करें किसी के मुबाइल पे तो उससे भी सामने वाला पता कर सकता है कि आप लोग कितने पढ़े लिखें अगर चैटिंग करने में किसी सब्द में गरबर हो जाए तो सामने वाला समझ जाएगा कि ये पढ़ा ज्यादा नहीं है तो इसलिए हर जगा आपको बचना है अगर आपकी पढ़ाई अच्छी रहेगी तो कोई आपको जुका नहीं सकता है तो आएए आप लोग धहर्यता पुरुवक इस क्लास को दे वेंजन से स्टार्ट कर रहे है जैसे वेंजन आप लोग यहां पर जानते हैं 36 होता है तो उस 36 का नाम हम लिख रहे हैं क ख ग घ अंग जैसे पी इस पेलीं आप लोग जानते हैं कि के होता है में रिट कलर नहीं लोंगा दुसरह कलर unre l कि एंगा होता है लेकिन ध्यान आपको यह देना है तो याद करने का कंसेप्ट क्या है कि पहले अक्षर का जो spelling होगा उसके दूसरे वाले अक्षर में एच जोड़ देंगे क्या जोड़ देंगे एच जोड़ देंगे तो का का कि का का के के बाद एच जोड़ दिए फिर पहले वाले का जो अक्षर है जी उसके दूसरे वाले में एच जोड़ देंगे जी के बाद क्या जोड़ देंगे एच अंगा का अग्षर स्पेलिंग एन उसके बाद से च च ज ज ज ज ज ई इं इसका इस्पेलिंग क्या होता है च ज सी डबले से च ज मैंने बोला था कि पहले अक्षर का spelling CH लिख करके उसके बाद वाले में एच जोड़ देंगे जो के spelling दो होते हैं जे से ज़ और एक जेड से ज़ जह का जे एच यह का इन इस तरीके से आप लोग को अच्छे से पढ़ना है और आप लोग अगर पढ़ाई में कमी करेंगे तो आगे चलकर दिकते होगी तो ध्यान पूरोग आप लोग इसको समझें देखें चा चा जा जहीं है चा चा ड़ा अड़ा अड़ा टाके स्पेलिंग टी ठा का टी एच डा का डी धा का डी एच एन से अड़ा उसके बाद से ता था दा था ना था के स्पेलिंग टी ठा का टी एच दा का डी धा का डी एच ना का एन चलिए उसके बाद से आपका आता है ता था दा दा ना उसके बाद से पा फा भा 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 म इसके स्पेलिंग नीचे नहीं आ पाएगा इसलिए मैं इसको इरेस कर दे रहा हूं चलिए आप लोग एक चीज़ जरूर देख रहे होंगे यहां पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि यहां पर अंगा इया अड़ और ना इन चारो लेटर का जो स्पेलिंग है सेम है अंगा के स्पेलिंग एन इया के स्पेलिंग एन अड़ का स्पेलिंग एन और इसका भी क्या है एन है तो आप लोग सस्पिसे में नहों इसलिए यहां पर मैं बता दिया हूं कि इन चारो अक द्यान दे तो और तो और तो यहां से ले करके और यहां तक भी इसका जो spelling है सेम है दोनों का जो आवाज ध्वानी है थोड़ा सा अंतर है लेकिन आवाज सेम ही निकल रहा है दोनों में अंतर किया है कि इसको जब बोल रहे हैं तो जो आपकी जीव है जो आपकी टॉंग है वो तालू में टच कर रहा है और नीचे वाले में जो टॉंग है वो तीत को दात को टच कर रहा है लेकिन दोनों के जो चारण है सेम है बस थोड़ा सा थोड़ा सा अंतर है इसलिए इन दोनों का जो इसका और इसका जो स्पेलिंग है सेम है कि चलिए आगे चले कि इसको में पहले लिख दूं कि पहले पेज में कर दूं कि चलिए कि अग्याओ अग्याओ उसके बासे पटाइए अग्याओ अग्याओ फ़व बहता है यह रह लव तलाविशन साइब बोदानिशन दान्तिसन आप कच्छा तरह और यहां पे और ग्यान आता है जिसको हम लोग आधागा और पुरा यह लिखते हैं ठीक है कि चलिए कि पर्क स्पेलिंग पी पी एच कि भी भी मां का हो गया एम वाई का यह आर का रह ल एल वह का दो लेटर होता है है स्पेलिंग होता है एक भी और एक डावलू कि तलाविस सर्डाविस का जो स्पेलिंग होगा सेच कि रापिशा मोधानिस दांतीच इन तीनों की जो उचाणा निकल रहे है canyon तो ध्यान देने वाली बात यह है कि यहां पे तलाविसस है और यहां पर मुधानी सा है तो तलाबी सा के स्पेलिंग एस एच और मुधानी सा का भी स्पेलिंग एस एच और दांती सा के स्पेलिंग सिर्फ एस होता है हा का एच कछा यह जो कछा है इसका स्पेलिंग होगा के एस एच के एस एस से कछा और एक एस से होता है कछा आप लोगों अच्छे समझ्मारा तो सब्सक्राइब करें सेएर करें और कमेंट अवस्य और अवस्य और यह ताकि हम लोगा भी मनोबल कि इस उटा होता रहे और भी मेहनद करके और भी अच्छे से content अलाके आप लोगों को दें ओके तरह के spelling जो होता है टी आर और इस ग्यां के spelling होता है जे एन और इस ग्यां के spelling होता है जी वाई तो यह जो concept था पहला concept था इस पहले वह concept को हम first मान लिये हैं concept number first है बड़े से बड़े किसी भी बड़े से बड़े किसी का भी नाम लिखना हो या कोई भी कठी से कठी हिंदी शब्द हो उसको इंग्लिस में आसान से आसान तरीके से लिखने के लिए सब से पहले आपको इस बेंजन को अच्छे से याद कर लेना है और आप लोगो याद भी होगा तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लिएजेगा अब आईए concept number second कंसेट नंबर सेकेंड क्या कहता है स्वर श्वर वैसे जब आप लोग कंपटेटिव एक्जाम में जब आप कंपटीशन का त्यारी करेंगे तो वहां पे स्वरों की संख्या 11 होता है स्वरों की संख्या 11 होता है लेकिन आप लोग को स्वर यहाँ पे टोटल तेरा यहाँ पे बताएंगे क्यूंकि आप कि नवदे वाले चात्र या सेचेस वाले या विद्याग्यान वाले आप लोग इस इस कंसेप्ट को ध्यान से समझें देखें और अच्छे से नोट बनाएं और जितने भी कंटेंट है उन सारे कंटेंट को मैं बैसिक से ले करके एडवांस पढ़ाऊंगा और मैं पूर्ण र चलिए चलिए यहां पर 13 लिखाऊंगा कौन सा और चलिए पहले में यहां पर स्वार लिख दूँ यह स्वार है उसके बाद से उसकी मात्रा उसके बाद से यहां पर इस पहली एस पी डबल एल आई एंजी ओके चलिए अ चोटी ए बड़ी ए चोटी ए को लगुई भी कहते हैं लगुई दिर्गी ए चोटाओं उ बड़ाओं उ यानि लगुई दिर्ग उ चलिए आ का जो मत्रा होता है नहीं होता है आ का मत्रा नहीं होता है आ की मत्रा इस तरह से लिखा जाता है छोटी की मत्रा बड़ी की मत्रा छोटाओं की मत्रा बड़ाओं की मत्रा अब चलिए आ का जो इस्पेलिंग होता है ए होता है की जो spelling होता है ए होता है और की spelling होगा यह भी होता है और डबल अबी होता है छोटी ए का UB लिखते हैं यह डभलोंगते लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि मैं मैं जिसको बोलूँ आपको उस्अ को ध्यान से लिखना है क मैं कर चलिए और कर जो स्पेलिंग है यह होता है आक 叫 spelling आप भी लिख सकते हैं या डबल भी लिख सकते हैं लेकिन जिसके मैं अंडर लाइन करूंगा उसी को आप लोग लिखिएगा ठीक है आप डबल भी लिखेंगे तो कोई गलत नहीं होगा ठीक है जैसे जैसे हम सब्दों का नाम लिखना सिखवाएंगे आपको एक दम किलियर हो जाएगा चोटी ए का स्पेलिंग आई या मात्रा की स्पेलिंग भी आई आ का स्पेलिंग ए या डबल ए उसकी मात्रा की स्पेलिंग भी ए या डबल ए बड़ी या बड़ी की जो मात्रा है उन दोनों की स्पेलिंग आई या डबल होता है लेकिन मैं जहां पर अंडर ला पार एक नहीं आ रहे हैं बहुत अच्छा चलिए और चोटी इबड़ी इच्छुटाओं उ बढ़ाओं उ उसके बाद से उसके बाद से कि री कि ए कि आए कि आए कि ओ आओ कि अंग अ इसकी जो मात्रा होती है इस तरह से होता है एक की मात्रा आए की मात्रा में जो उपर टोपी पहिनाते हैं दो उपर से इसे कर देते हैं ओ की मात्रा आओ की मात्रा अंग की मात्रा और आ की मात्रा और इसकी जो स्पेलिंग होता है A आर आई इसका ई इसका ई इसका ओ इसका ओ इसका ओ इता है या ऐ इसका ऐ इन से उंत इसका होता है ए-च से क्या आप लोग को पंड़रे में अच्छ건 लगरे है अगर आप लोग अच्छा लग रहा है तो सालिंता पुर्वग पढ़ाई करें यहां पर देखिए यहां पर मैं अंडरलाइन कर दे रहा हूं और क्या आप दोनों में से कोई भी लिखेंगे तो कोई गलत नहीं काटेगा लेकिन मैं अंडरलाइन इसलिए कर रहा हूं ताकि आप लोग कोई समस्या है नहीं हो यह दो चीज आप लोग का स्पेलिंग वर्ड याद होनी चाहिए जैसे व्यंजन का पूरा ग्यांता की स्पेलिंग य ilg चाहिए और साथी साथ उसकी मत्रा भी समझना है कि री का मत्र ऐसे होता है उसका इस्पेलिंग हो चाहिए कि मत्र हो उन्हудь दोनों के सपेलिंग क्या होता है रहाए यह दोनों चीज आनों गहे अब चलिए अगला जो कंसेप्ट है चांसेत नमबर 3 कंसेप् नमबर 3 में कि खड़ी को हिंदी से अंग्रेजी में कैसे लिखे यहां पर में लिखा क्या हूँ कि तेरा खड़ी को हिंदी से अंग्रेजी में कैसे लिखें आप चौंग गए होंगे कि अभी तक तो मैं 12 खड़ी सुना हूं लेकिन किष्णा सर 13 खड़ी क्यों बता रहें तो स्वर यहां पर 13 बताया गया है जिसमें से री जो स्वर है उसको हटा दिया जाता है री यानि री की मात्रा उसका इस्पेलिंग होता है री को नहीं लिखते हैं तो 12 होजाता है तो 12 खड़ी बताया गया है लेकिन आप ही बताये वह पूरे के पूरे में अइक सदह से रहे निक दिया गया पर 13 खड़ी और 14 खड़ी बहुत जबरस तरीके से आपको बताएंगे चलिए दियान को था लीजी आब आप कहां लेकर की जियां किसी भी अक्षर की ये चाहर की को कर निखेंगे तो कितने खड़ी में लिखेंगे कितने खड़ी में लिखेंगे बताईए तेरह खड़ी में लिखेंगे कितने खड़ी में तेरह खड़ी में तो चलिए मैं किसे स्टार्ट कर रहा हूँ तो आप लोगों में यहां पर बताया भी था आप लोग में यहां बताया भी था कि ओ कि मात्रा नहीं होता है यहां पर ध्यान दें चलिए ओ कि मात्रा नहीं होता है आ कि मात्रा चोटी ए बड़ी ए चोटाओं उ बड़ाओं उ री ए ए कि मात्रा इसे लिखते हैं कि आए कि ओ ओ ओ ओ अग चलिए इसका स्पेलिंग बताइए ए इसका ए भी होता है डबल ए भी होता है आई आई भी होता है डबल इभी होता है यू चलिए रिपीट कीज़ें बताइए बड़ाओं उ का यू भी होता है डबल ओ भी होता है और इसे री कि इसे ए एसे आई ओ ओ ओ यू या ए यू इसका क्या होता है ए ए इसका ए एच लेकिन मैंने कहा था कि जिसको मैं अंडरलाइन करूंगा उसी को लिखना है ओके चलिए तो अब मैं यहां यहां पे कह से लेकर ग्यां तक किसी भी एक अक्षर को ले ले रहा हूं उसी को तेरा खड़ी लिखेंगे जैसे मालीजी मैं कहसे स्टार्ट कर रहा हूं कहां से कह से तो ध्यान सा समझेगा यहां पर को को मैंने लिया तो को में 13 बार कितने बार लिखूंगा 13 बार लिखूंगा अगर यह लिखना आप लोगों को आ गया तो आगे कोई भी समस्या नहीं होगा इसको काउंट कर लीजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार बार तेरह वान टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन तुवेल्व थर्टीन ओके थर्टीन हो गया न अब चलिए अब उसमें क्या करेंगे यह पूरा स्वर जो है यह पूरा जो स्वर है टोटल कितने हैं तेरह हैं अब तेरह में जो आ है आ को हम क्या मान तो को में कौन सी स्वर चिपी है और चिपी है को और लेकिन पहले वाले में हम कुछ नहीं जोड़ेंगे ठीके अब चलिए दुसरे वाले में किसकी मात्रा ले लिए आ की मात्रा को में आ की मात्रा का को में छोटी की मात्रा चोटी की को में बड़ी की मात्रा बड़ी की को म की छुटाओं कू कू उसके बाद से बढ़ाओं के बाद के आते हैं री तो कमें री के मांतरा क्री उसके बाद से इसको थोब मीटा कर नीचे लिख लो चलिएये है है सोग together its अभर दोस्तो आप ही एक बात बते जरा से इसमें किसको कहते है और मात्रा किसको कहते है तो का से लेकर गिया तक इन सभी को मिला करके वेंजन कहा जाता है अब उसमें से किसी अक्षर को आप निकाल ले किसी भी एक को निकाल ले तो उसे अक्षर कहते है लेटर कहते है ध्यान से सुनिए का से लेकर गिया उन सभी को मिला करके वेंजन कहा ज है उसमें कोई ने मात्रा है उसमें कोई ने को इसमें कोई मात्रा है तो आप बताए करते हैं को आप लोग जानते हैं कि कॉ का जो spelling है के होता है। तो आप ए भी लिए करके सही कर सकते हैं या डबल ए भी लिए करके सही कर सकते हैं। तो इसमें writing skill में इसमें कोई गलत नहीं कटेगा। लेकिन मैंने यह हैं जो आंडर्लाइन मैंने कर दिया उसी को लिखिए आगे चल के आपको समझ में प्लूब Красive का बाट ओर किसको मातरा लगा हुआ हुआ है छोटी का तो बताए पहले मात्रा के कि पहले अक्षा घ्य स्पलिंग लिखते हैं अक्षा किसमिलिकते तो कव क्व क्या होता है के छोटी एक मतरह है तो छोटी एगे रहे 6 छोटी एक मातरह रहे कि दोनों के स्पीलिंग वित्क्राण आई होता है बोलिया सब को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है अगर आप लोग को समझ में आ रहा है तो कमेंट जरूर करें ओके चलिए को में किसकी मात्रा बड़ी की मात्रा तो यहां पर को किस पेलिंग के लिख दिए अब बड़ी का जो मात्रा है आई भी होता है डबल इभी होता है आप आई criticism हो जाएंगे कि छोटी की का है कि बड़ी की का है एक वेसे आय और फिक्स ही मात्रह है और लिक्हेंगे तो यहां फिक्स नहीं हो पाएगा कि वह बड़ी य के लिए है कि छोटी के लिए के स्पेलिंग कोई कैं क okay tepaly के humidity के चोटाओं की मातरा इस पेलिंग क के आधि देखिते च्छोटाओं च्छोटाओं की मातरा की स्पेलिंग यू समय आरे चिनी आ यह यह को कि स्पेलिंग के बढ़ाओं के लिए यूब वी होता है डबल लो भी होता Ale यू भी लगाएंगे सही होगा डबल ओ भी लगाएंगे तो सही होगा लेकिन ज्यादा अच्छा कौन होगा डबलो क्योंकि पहले सही यू लग चुका है आप लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं चलिए वेरी गुड अब चलिए इसी को हम लोग छोड़ देते हैं छोड़ द तो को की स्पेलिंग के को की स्पेलिंग के इस मात्रा की स्पेलिंग क्या होता है तो री की मात्रा है री की मात्रा की स्पेलिंग आर आई होता है बोली आप लोग समझ में आ रहे हैं समझ में आ रहे हैं चलिए अब को में एक की मात्रा लगा है तो को की स्पेलिंग के एक ल लिखे इस पेलिंग तो को यहां के लिए क्या लगाइंगे एए अइस सब को सभी मारे की नहीं आ रहा है बहुत अच्छा तो कि इस ओकी मात्रा के लिए ओ को फोड़ी ने यहां पर गलती हो गया को का itäPSPELING-KEN-क in आँ की मात्रा है तो ऑव के लिए औव लगाई है चाहिं यू लगाए कोई गलत नहीं करेगा मैंने यहाँ पे और यू लगा दिया मैंने नहीं किया लगा दिया पतैं से मैंने यहाँ पे और यू लगादिया चलिए को केसे नग की मात्रा है पो recognized सांग के लिए क्या लगता है alam के लिए लगता है तो इस तरीके से मेरे प्यारे दोस्तोओ तो आप लोगो इस तरी इस तरीके से क्या करना है अच्छे इस लिखना है अब चलिए खुद अभी आभी रह Launch पेन रफ और पेन निकालिए और तुरंट को के बार कि आता है उसको आप लोग अभी जस्ट इस तरीके से बनाए चलिए अगा को लिखिए तो मैंने कहा था कि कौस लेकर ग्याता किसी भी अक्षर को जब आप लोग लिखेंगे तो उसको कितने बार लिखेंगे तेरह बार ल फास चलता होगा चली एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस इक्ञार बार तेरह ओके समझना रहे नहीं आ रहा है अब चली पहले वाले में कुई मात्रा नहीं लगाते हैं बस उसका इस पेलिंग लिख दीजिए तो खा के स्पेलिंग क्या होता है क्या होता है क्या ह होमें किस की मातरा की मातरा किस की मातरा की मातरा और कि मातरा तो को किस में होता है क्या क ver Detroit अ मेंने बोला था ना कि आक-जो मात्रा होता है ओ यह लेकर आज़ेंगे अब बड़ी कै CrispyGS यह आई से भी बड़ी खी हो सकता है कोई गलत नहीं कटेगा लेकिन पहले से आई लग चुका है इसलिए हम के डबल इफ लगाएंगे ठीक है चलिए खाच छोटी खी बड़ी खी चोटाओं खू के एच यू तो इस छोटाओं के लिए के लगा दिये लगा दिये अब बढ़ तो इस बड़ाओं के लिए क्या लगा दिये डबल लगा दिये चलिए उसके बाद से री की मातरा तो के एच से खा री के लिए क्या लगा दिये आ रही लगा दिये उसके बाद से खा खा चोटी खी बड़ी खी चुटाओं कू बड़ाओं कू खू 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 कि खानों कि लिए ओसके ऑग इसके उसके मात्रा की भिष्वय विंग मात्रा का spelling जोता है अइब होता है । दोनों से या विछ रही हिए उसके वाशे करकी मक्राइगे लागा दिए औ्लगा कि अश्करन होता है अब ख़ौ के बाद कौन से मत्र लगा दिये जोर कि स्पेलिंग क्या होताइग होता है इस तरीके से आप लोगो को question करना है इस तरीके से आपको घर पे बैठके खुब ज्यादा practice करना है तो आपको swear और व्यंजन का जो spelling है अच्छे से अगर समझ में आ गया होगा अच्छे से याद अगर हो जाए तो इस तरीके से जो तरीका है उसको हम लोग आगे केसे बढ़ाए तो यहां लेक्चर फस्ट है इसका लेक्चर सेकेंड आएगा आप लोग तब तक इसको practice कीजिए आपको हम home work में काखा हो गया गा से लेकर के गा से लेकर के कहां तक ग्यां तक क्या लिखने के लिए दे रहा हूं ते रहा खड़ी अंग्रेजी में क्या करें अंग्रेजी में लिखें अंग्रेजी में लिखें आप लोगों को English में कैसा भी topics हो कोई भी समस्य हम होने नहीं देंगे हम वादा करते हैं कि कहीं से भी आपको जुकने नहीं देंगे तो आप लोग पहले basic से advance पढ़ें तो आप लोग को जो है हम homework गवा से ले करके ग्या तक 13 खड़ी को किसमें लिखना है अंग्रेजी में बनाना है ओके और अगला lecture में हम किसी का किसी का भी सब्ध हो नाम हो किसी वेक्ति का नाम हो उसको अंग्रेजी में आसानी से फटाक से कैसे बनाए या कहीं भी chatting करना हो तो किस तरीके से फटाफट चैटिंग करते हैं लेटर भी गलत नहीं होगा आप लोग बस बढ़ियां से इस यूटूब योग्या प्लेनेट को बढ़ावा दें आप लोग मन से पढ़ें ताकि हम लोग भी जो जुन से पढ़ाएं और आप लोग भी जो जुन से पढ़ें थैंक्स बाबाए